आप सभी ElectricalSangwari को मेरा नमस्कार। आज के वीडियो में जानेंगे सोलर सिस्टम के प्रकार के बारे में जानेंगे। आज के समय में मुख्य तीन प्रकार के सोलर सिस्टम उपलब्ध हैं। पहला ऑन ग्रिड सोलर सिस्टम, दूसरा ऑफ ग्रिड सोलर सिस्टम, तीसरा हाइब्रिड सोलर सिस्टम। और हमारे घर के लिए इन तीनों सोलर सिस्टम में से कौन सा लगाना बेहतर होगा, आज के वीडियो में ये जानेंगे। सबसे पहले जान लेते हैं ऑन ग्रिड सोलर सिस्टम। यह सिस्टम बहुत ही कम कीमत पर लगाया जाता है। यह सोलर सिस्टम हमारे घर से आने वाली इलेक्ट्रिकल सप्लाई के साथ जुड़ा रहता है। इस सोलर सिस्टम के अंदर बैटरी का प्रयोग नहीं किया जाता है। और यह ऑन ग्रिड सोलर सिस्टम लगाने के फ़ायदे, इसकी मदद से हम काफ़ी ज़्यादा बिजली की सेविंग कर सकते हैं। यह सिस्टम लगाने के नुकसान, इसमें सिर्फ एक ही नुकसान है, वो भी काफ़ी बड़ा है। यह घर में लाइट जाने पर यह सिस्टम काम नहीं करता है। अब दूसरा जान लेते हैं ऑफ ग्रिड सोलर सिस्टम क्या होता है। इस सिस्टम में दिन के समय सोलर पैनल्स की मदद से हमारे घर के सभी उपकरण को चलाने में मदद करता है। उसके बाद जो एक्स्ट्रा बिजली बच जाता है उसे बैटरी में स्टोर करता है। उसके बाद शाम के समय जब सोलर पैनल से बिजली नहीं मिलता है, उसके बाद जो बैटरी में स्टोर करंट को हमारे घर के सभी उपकरण को चलाने में मदद करता है यह सोलर सिस्टम। अब जान लेते हैं यह सिस्टम के फ़ायदे। जहां पर पावर ग्रिड सप्लाई बिल्कुल नहीं होता है, वहां भी हम 24 घंटा बिजली का उपयोग कर सकते हैं इस सिस्टम की मदद से। और इस सिस्टम में एक नुकसान भी है, इसकी कीमत ऑन ग्रिड सिस्टम से ज़्यादा है, क्योंकि इस सिस्टम में बैटरी का उपयोग किया जाता है। अब तीसरा जान लेते हैं हाइब्रिड सोलर सिस्टम। यह सिस्टम अभी तक का सबसे एडवांस सिस्टम है। इसमें ऑन ग्रिड ऑफ ग्रिड दोनों सिस्टम मिलकर बनाया गया है। अब जान लेते हैं यह सिस्टम के फ़ायदे क्या है। दोनों से तो बेहतर है। इस सोलर सिस्टम की मदद से हम बिजली बिल को जीरो रुपये कर सकते हैं। और इस सिस्टम से नुकसान यह है, इस सिस्टम को लगाने के लिए काफ़ी ज़्यादा पैसा खर्चा करना होगा। यह solar system off grid on grid दोनों सिस्टम से महंगा है।